ये चार्जिस कैसे बढ़ने जा रहा है और आपकी जेब पर कैसे ये भारी बढ़ने जा रहा है तो 20 जनवरी से कैसे बैंकिंग के नियम बदल रहे हैं ये ज़रा समझिए सेल्फ चेक से अधिक्तम 50,000 रुपई की निकासी है लेकिन उसमें जो फीस बैंक लेगा आपसे वो है 10 रुपई की अब आप समझ लीजे की अब 50,000 रुपई आप अगर निकालते हैं सेल्फ चेक से तो 10 रुपई आपके जेब से निकलने पक्के हैं कोई 30,000 रुपई ही निकाल पाएगा ये भी नए नियमों में शामिल है जो कि 20 जनवरी से लागू होने जा रहे हैं ये भी आपको समझने की ज़रूरत है उसके अलावा जो कुछ और नियम बदलने जा रहे हैं 20 जनवरी से उसके तहट कैश जमा करने पर किस तरीके की निय जिसको जमा कर पाएंगे लेकिन सेविंग्स अकाउंट में हर दिन 50,000 रुपई जमा करना फ्री है लेकिन उसके बाद अगर करते हैं तो प्रती हजार रुपई धाई रुपई की फीस आपको लग जाएगी तो यहाँ पर भी आपसे और एक्स्ट्रा चार्ज के रूप में जो पैसा है वो जरूर निकल रहा है बैंकिंग ट्रांजक्शन के जरिये अब जैसे CACCOD मतलब करन्ट अकाउंट कैश करेट और ओवरड्राफ अकाउंट है उसमें प्रते दिन 25,000 रुपई जमा करना फ्री है लेकिन उसके बाद प्रती हजार यहाँ पर भी धाई के तोर पर जाना बहुत जरूरी हो जाता है इंटरनेट मोबाइल बैंकिंग के लिए 25 रुपई लगी है मतलब कई लोग जो कि बैंकिंग लाइन में लंबी लंबी लाइनों में लगना नहीं चाहते हैं घर बैठे बैठे यह जो सुविधाएं हैं उसको उसका आनंद लेन नहीं मिल रही है 25 रुपई आपको इंटरनेट मोबाइल बैंकिंग के लिए भी चुकाने पड़ेंगे मतलब की less cash economy या digitization की बात हो तो वहाँ पर भी चार्ज के रूप में आपसे खुब पैसे लिए जा रहे हैं पिन और पासवर्ड के लिए 10 रुपई आपको देने पड रहे हैं उसके तहत ये तमाम चीज़े आपको ध्यान में रखने की जरूरत हो जाती है तो साफ तोर पर विवेक ये साफ है कि कस्टमर फर्स्ट कहा जाता है लेकिन बैंकिंग सर्विसेस में आम आदमी पर जिस तरीके से बोच पड़ रहा है ये तो साफ है कि अब अगली जब आप किसी भी ऐसे काम के लिए जाएंगे में आए हेल्प यू सुनकर शाह थोड़ा बहुत घवरा जाएंगे